हेलो स्टुडेंट्स, वेलकम बेक तो माई इस्टेवल क्लास चैनल, तोडिये स्टुडेंट्स, आज की इस वीडियो में हम पढ़ेंगे फायर एंड आइस का सेंटरल आइडिया जो की क्लास 10 के बोड एकजाम के लिए बहुत ही इंपोटेंट है तो डिये स्टुडेंट्स, ये सेंटरल आइडिया हमने अपनी वासा में एकदम सरल तरीके से लिखा है इस वीडियो को बिना स्किप के एकदम आन तक देखते रहना तो देखिए यह कविता फायर एंड आइस रोवर्ट फ्रस्ट के द्वारा रचित है इस कविता में इस कविता में कभी संसार के अंत की वाविश्यवाणी करता है सम प्योपिल कुछ लोग कुछ लोग कहते हैं कुछ लोग कहते हैं कि संसार का अंत वर्ट से होगा आगा देखिए अपनी इच्छा को पूरा करने के लिए आतंगबाद पनपेगा दस इस प्रकार बहुत दोनों बिल होंगे कोशिस कारण दा एंड अंत और दा बल्ट संसार के इस प्रकार संसार के अंत के दोनों कारण होंगे कौन-कौन से देखिए यानि कि मनुस्य अपनी इच्छाओ को पूरा करने के लिए प्रकारतिक संसार के अंत कारण बनेंगे तो देखिए इस प्रकार से फायर एंड आइस का सेंटल आइडिया कंप्लीट हुआ तो देखिए ये वीडियो आपको कैसे लगी कमेंट सुबक्स में कमेंट करके बताना वीडियो अच्छी लगए हो तर लाइक कर देना और चैनल को सस्क्राइब करके बैल आइकन को भी प्रस कर देना जिससे कि नेस्ट वीडियो को नोड़ि फिक हैसाज सब सब पहले मिल सके तो चलिए मिलते है नेस्ट वीडियो में नेस्ट टॉपिक के साथ तब तक के लिए जाहिन बंदेवत्रम